Hello friends, welcome back to Robin Mehta YouTube channel. In today's video, we are going to talk about how to add your website to Google Search Console. तो अपनी website को सर्च कंसोल में सब्मीट करने के लिए आपके पास दो उप्शन है या तो आप डोमेन लेवल पे उसको अड़ कर सकते हैं या फिर URL लेवल पे उसको अड़ कर सकते हैं. तो पहले हम देख लेते हैं कि domain level और URL level होता क्या है तो जब भी आप Google Search Console open करेंगे तो यहाँ पर आपको इस तरह का एक interface open दिख जाएगा यहाँ पर आपको अपनी website को add करना है यहाँ console के अंदर हम अपनी website को property बोलते हैं तो यहाँ पर देखिए दो option है या तो आप domain level पर अपनी property को add कर सकते हैं या फिर URL prefix के form में भी आप उसको add कर सकते हैं तो सबसे पहले हम देख लेते हैं कि domain और URL prefix का मतलब क्या है पहले बात करते हैं domain की domain का मतलब क्या है जैसे मान लीजिए है मेरे पास यह एक website है जितने भी URL हैं आपकी website पर और जितनी भी subdomains हैं वो सब इसके अंदर cover हो जाएगी अगर आपकी website इस तरह से है ये भी cover up हो जाएगी और या फिर अगर आपने अपनी website का कोई mobile version create किया हुआ है तो वो भी इसके अंदर cover हो जाएगा या फिर आपने कोई और इसके अंदर आपने एक subdomain बना रखी है जिसका नाम आपने कुछ भी रखा हुआ है abc.shoutandrise.com इसके बाद अगर कुछ भी है मालो यहाँ पर clothing मैं लिख देता हूँ तो वो तो cover हो गई होगा बट अभी हम previous की बात कर रहे हैं आगे वाला तो sub cover होने वाला है ठीक है हमारी जो domain actual में होती है वो इसको हम domain बोल सकते हैं सिर्फ इतने को ठीक है southandrise.com आगे कुछ भी नहीं है तो इसको हम domain बोल सकते हैं अब इस domain के आगे कुछ भी है उसको sub domain बोला जाता है तो ये भी cover up होगा ठीक है ये अगर M है ये तो cover हो गई होगा और इसके अलावा अगर आपकी domain के आगे जैसे माल लीजिए अभी यहाँ पर क्या है अभी मैं इसकी बात करता हूँ माल लीजिए यहाँ पर M लगा हुआ है ठीक है अगर हम इसकी जगहाँ पे www भी लगा देते हैं तो ये भी उसमें cover होगा यानि कि दोनों versions without www और with www वर्जन जो है दोनों cover up हो जाएंगे ठीक है नेक्स्ट है अगर आपकी इस domain के नामे HTTPS है अगर HTTPS ना भी हो तो भी वो आपका उसके अंदर cover up हो जाएगा तो यहाँ पर क्या है आपकी all subdomains यह हमने देख लिया है ठीक है इसके अलावा HTTPS या HTTP होगा तो वो भी cover up हो जाएगा और इसको करने के लिए आपको DNS verification की जरुरत पड़ेगी देखिए इसके अंद डालते हैं website को इसके अंदर डालते हैं तो आपको verify तो करना पड़ेगा ना कि यह जो website है यह आपकी website है वरना तो कोई भी इसके अंदर डाल गए उसका data ले लेगा ठीक है तो आप कैसे verify कर सकते हैं अगर आप domain level पर verification करना चाह रहे हैं तो आपको DNS verification करना पड़ेगा DNS verification के यहां से आपने domain को buy किया है माल लिजे GoDaddy से आपने domain को अपने domain को भाई किया है तो वहां पर जाकर DNS configuration जाकर जो भी यहां पर बोला जाएगा उसको वहां पर add करना हुगा vivoon verification आपकी हो जाती है इसको थोड़ा और clarify कर लेते हैं अभी हमने domain level verification देखा इसको हम Google का ही एक document है उसकी help से समझ लेते है एक पर फिर से जैसे कि domain level का मतलब क्या है a domain level property that includes all sub domain जिसमें सभी के सभी sub domain cover up हो करती हैं तो मैंने यह बता दिया आपको कि M लगाया हो यह www लगाया हो या कुछ भी और हो and multiple protocols तो प्रोटोकोल में अभी हमने दो की बात की थी HTTP और HTTPS तो FTP भी एक protocol होता है जिसको आप file transfer protocol बोलते हैं इसका यूज हम किसले करते हैं जब हमें कुछ भी file को अपने server पर upload करना होता है तो हम FTP का यूज करते हैं ठीक है तो इसके examples देख लीजिए पहले इसके examples क्या है जैसे कि हमने क्या add किया था हमने example.com website को add किया ठीक है तो क्या-क्या cover होगा HTTP version देखिए इसके अदर W version तो यह भी cover होगा आपकी domain के आगे कुछ subdomain added है ठीक है यहां पर कुछ भी हो सकता है तो वह भी होगा यानि कि हर तरह का URL basically domain level में जो है आपका verify हो जाएगा इसका use क्या है और कौन सा हमें करना चाहिए वह मैं आगे cover करूंगा पहले इस चीज को हम एक बार clarify कर लेते हैं next है इसके अंदर URL prefix URL prefix का मतलब क्या है only URLs under entered address यानि कि आपने जो भी URL एंटर किया है सिर्फ उसके अंडर जितने URLs आ रहे हैं वही cover होंगे जैसे कि for example मैंने यहाँ पर मान लीजिए यह मैं अपनी website का example उठा लेता हूँ यह हमने उठाया ठीक है और इसके आगे अगर मैंने A, B, C लिख दिया तो यह cover होगा ठीक है या फिर इसके आगे मान लीजिए मैंने H, G, I लिख दिया तो यह cover होगा लेकिन इसका यह मतलब नहीं है कि H, G, I के बाद अगर कुछ आ रहा है तो वो cover नहीं होगा वो भी cover होगा बट उसके पहले की जो चीजे हैं उसमें इसने यह एक path fix कर लिया कि H, G, I तक होगा उसके बाद कुछ भी हो सकता है ठीक है या फिर A, B, C तक होगा उसके बाद कुछ भी हो सकता है तो इसमें clarity होनी चाहिए कि हमें जो हमने fix कर दिया है slash के बाद जो enter कर दिया है वहां से ल जाएगा तो इसके अंदर क्या cover नहीं होगा पहले यह देख लेते हैं only URLs under specified protocol जो प्रोटोकोल आपने define कर दिया सिर्फ वही होगा मालीजी मैंने इसके अंदर https protocol define किया था तो यही होगा यानि कि यह क्या cover नहीं करेगा यह इसको cover नहीं करेगा अगर यहाँ पर हम s हटा दे दे तो मैंने यह s हटा दिया तो यह cover नहीं करेगा इसके अलावा सब डोमेन को भी ये cover नहीं करेगा माली जै मैंने यहाँ पर M लगा दिया तो वो भी cover नहीं करेगा www या non-w माली जै यहाँ पर ये लगा दिया तो वो भी cover नहीं करेगा क्योंकि हमने तो कौन सा add किया था हमने तो ये वाला version add किया था www नहीं है ठीक है इसको मैं आपको एक बार फिर से इस document की help से आपको समझा दे रहा हूँ कि क्या है ये तो URL prefix में देखिए include only URL with specified prefix including the protocol तो जो prefix आपने define कर दिया वही और साथ में उसका protocol इसका example की help से clear हो जाए गई है तो माल लीजे मैंने इसके अंदर ये प्रोटोक ये जो है exact URL एंटर किया था जिसमें http है s नहीं है और example.com तो ये तो cover होगा इसके अंदर ये exact match कर रहा है और साथ में dresses है 1234 है तो ये तो cover होगा बट क्या cover नहीं होगा s नहीं होगा क्योंकि इसके अंदर s नहीं था ठीक है और ये www है वो भी नहीं होगा क्योंकि हमारे इस version के अंदर भी ये नहीं था तो sub domains भी नहीं होगी और जो protocol आपने define कर दिया है सिर्फ वही होगा उसके अलावा दूसरा protocol जा है वो इसके अंदर नहीं होगा तो ये दो level पे हम इसको करते हैं अब पहले ये देख लेते हैं कि ये verification करना कैसे है तो आज की जो इस particular वीडियो में हम URL लेवल का जो verification करेंगे उसके बाद next में हम domain level का देखेंगे तो URL prefix के अंदर आपको करना क्या होता है आपको अपनी website का URL कोपी करना है ठीक है और इसको हम क्या करेंगे यहाँ पर enter कर देंगे और continue पे click करेंगे तो जो verification हम करने वाले हैं तो उसके अंदर हमारे को verification के methods भी पता चलेंगे ठीक है तो इसमें हम देख लेते हैं कि कौन-कौन से verification के methods हैं जैसे कि मैंने बोला था कि domain level verification अगर आपको करना है तो उसके लिए आपको domain को access करना होगा यानि कि आपको go daddy या name chip जहां से भी आपने domain by की है वहाँ पर login करना होगा लेकिन URL level verification काफी सारे तरीकों से होती है वह एक ही उसमें एक ही तरीका होता है domain में यहाँ पर क्या है काफी सारे तरीके होते हैं जिससे आप अपनी website को जो है verify कर सकते हैं तो वह सारे तरीके हम one by one देख लेते हैं जैसे कि पहला इसमें तरीका है HTML file यह recommended method है बट इस method में भी आपको क्या चाहिए यहाँ पर आपको hosting का access होना चाहिए hosting क्या होती है जहाँ पर आपकी website की सारी फाइले स्टोर होती है ठीक है यह domain नहीं है यह hosting है hosting और domain में confused नहीं होना है ठीक है domain का मतलब है कि आपने जहां से यह name by किया हुआ है shoutandrise.com यह आपने name by किया है और hosting का मतलब क्या है जहां पर आपने इस website के अंदर जो भी images है file है text है वो रखने के लिए जहां पर आपने space by किया हुआ है उसको बोला जाता है hosting तो इस तरह की verification के लिए अगर आप html file level की verification के लिए आपको hosting चाहिए होगी ठीक है आपको क्या करना है इस file को download करना है और hosting में जाकर वहाँ पर इसको upload कर देना है तो यह वाला method हम इसमें cover नहीं करेंगे यह हम domain level के साथ मैं आपको बता दूँगा next इसमें method है html tag तो यह काफी easy method है इसको हम करेंगे पहले देख लिजी होता क्या है इसमें क्या करना है आपको यह इन्होंने एक tag दे दिया इस tag को हम copy करेंगे और अपनी website में जाकर उसके जो header है head है उसके अंदर रख देंगे ठीक है तो यह method हम practically करने वाले हैं लेकिन दूसरे method में आपको बता दे रहा हूं उसके बाद है Google Analytics तो यह क्या है मालीजी आप इसी email से आपने अपनी Google Analytics को verify कर लिया है तो उसके बाद आपको सिर्फ verify पे click करना है आपके जो यह website है वो automatically search console में verify हो जाएगी बट शर्त क्या है कि email ID वही होनी चाहिए जिससे आप जो आप यहाँ पर use कर रहे हैं वही analytics में use होनी चाहिए उसके बाद अगला method कौन सा है Google Tag Manager तो Google Tag Manager गूगल का एक tool है जिसकी help से हम काफी सरे tags होते हैं यह तो अभी दो की बात करें तो जितने भी tags होते हैं उनको manage करने के लिए Google Tag Manager होता है अगर आपने वो कर रखा है तो भी आपको simply यहाँ पे verify पे click करना है बट शर्त हुए है email ID सेम होनी चाहिए next is domain name provider तो यह method वही method है जो हम domain level पे करते हैं तो यहाँ प methods है अब जो easiest method है जो हमारी WordPress website में आसानी से हो जाता है वो है HTML tag method ठीक है तो हमें करना क्या है हमें simply इस tag को copy करना है और अपनी website के अंदर जाना है जैसे मैं इस website के अंदर गया यहाँ appearance में जाना है theme file editor पे click करना है तो mostly websites में आपको यह मिल जाएगा अगर नहीं मिलेगा तो इसके लिए मैं एक अलग method आपको बता देने वाला हूं लेकिन पहले यह देख लेते हैं जब इसको आप open करेंगे तो यहाँ पर आपको एक file मिलेगी जिसका नाम है header.php जब आप इस file पे click करेंगे तो यहाँ पर आपको एक head tag मिलेगा ठीक है यहाँ से लेके यहाँ तक paste करदेना है जब आप यहाँ पर paste करदेंगे उसके बाद आपको क्या करना है update file पर click करेंगे उसके बाद वापीस वही जाना है और हम यह method कर चुके हैं तो यहाँ पर हम क्या करेंगे verify पर click करता हूं तो यह देखी हमारा जो है ownership verified हो चुकी है यानि हमारी जो property है वो इसके अंदर अब आ चुकी है ठीक है तो यह कहाँ पर आएगी इसको okay करते हैं यहाँ पर यहाँ से जाके आप उस property को access कर सकते हैं इसके अंदर आप और properties भी add कर सकते हैं आपको सिर्फ add property पर click करना है और फिर उसी तरह से interface open हो जा चाते हैं URL level पर करना चाते हैं तो यह आप यहाँ से कर सकते हैं अब मैंने आपको बोला था कि मालीजी अगर आपकी theme में इस तरह का option नहीं आ रहा है तो क्या करें तो उस case में आपको क्या करना है आपको एक plugin को install करना है जिसका नाम है header and footer plugin ठीक है तो मैं यहाँ पर header and footer लिखते रहा हूं तो जो मैंने header and footer लिखा तो यहाँ पर देखिए एक यह plugin आ रहा है WP code जिसमें लिखा रहा है insert header and footer यह भी कर सकते हैं यह भी कर सकते हैं तो यह वाला use कर लिए यह काफी popular plugin है तो यह हमने अल्रडी कर रखा है active है तो यह आपको यहाँ पर दिखेगा य यहाँ ठीक है तो जब आप यहाँ पर जाएंगे यहाँ पर header and footer का एक tab मिलेगा यहाँ पर click करना है आपको और यहाँ वही tag paste कर देना है जो हमने अपनी theme के head के अंदर add किया है तो मैं क्या करता हूं यहाँ पर paste कर दे रहा हूं तो यहाँ add करने के बाद इसको save changes कर देना दूसरा यह है कि जब भी अपकी theme update होती है तो कई बार यह जो verification है यह चला जाता है तो उस particular case के लिए आप अलग से जब plugin add करके add करेंगे तो आपको जो है जब theme update होगी तो भी verification जो है वो cancel नहीं होगा इसके अलावा एक और फाइदा क्या है जितने भी verification आपको करने है काफ benefits हैं तो यह दो methods मैंने आपको URL के अंदर ही बता दिये हैं एक तो क्या है आप theme से update कर सकते हैं दूसरा header and footer से कर सकते हैं इसके अलावा जो methods हैं जैसे analytics का Google Tag Manager का तो वो दोनों होनी चाहिए अलग से तो उसमें कुछ भी add नहीं करना बस आपको वो दोनों अगर काम कर रखे करेंगे next में ठीक है तो अब next क्या है तो next है कि कौन सा verification method करना चाहिए जैसे महां लिजे मैं यहाँ पर add property पर क्लिक करता मुझे एक नई property add करनी है तो मुझे कौन सा method यूज करना चाहिए domain वाला या URL prefix वाला तो यहाँ पर थोड़ा सा समझ लीजे कि domain और URL में difference क्या है या ठीक है जब भले ही वह HTTP है नोन HTTPS हो तो यह तो वैसे case नहीं होता है HTTP नोन HTTPS क्योंकि हमें एक पर ही करना होता है HTTPS ही करते है क्योंकि HTTP तो आज कल आप करेंगे तो Google आपको Chrome आपको error दे देगा लेकिन हम बात कर लेते हैं कि sub domains की तो अगर आपको पूरा data एक ही जगहां पर चाहिए ठीक है तो आप domain level property का use कर सकते हैं मालीजे मैंने shoutandrise को add किया और मेरे पास इसके अंदर कोई और सब domain भी है m.shoutandrise.com ठीक है तो अगर मैं वो पूरा data यही पर देखना चाहरा हूँ तो मैं क्या करूँगा मैं domain level का use करूँगा या मालीजे मैंने shoutandrise के बाद slash क अगर की blog लिखा हुआ है और सारा हम blog publish करते हैं continuously मुझे पूरा blog का data भी एक ही जगह पर चाहिए जहाँ पर मैंने domain add किया तो वो सब अगर एक ही जगह चाहिए तो आप domain level verification का use कर सकते हैं अगर आपको कोई मालीजे मैंने अपनी website में हिंदी का add करना है तो या तो मैं sub domain के level लेवल पर add कर सकता हूं या मैं sub directory के level भी add कर सकता हूं मालीजे मैंने यहाँ पर यह करने के बाद यहाँ पर ही कर दिया ठीक है और इसके अंदर ही जो आपका content है वो हिंदी के अंदर है यह news website के अंदर आपको देखने को मिलता है mostly ठीक है तो अब इस URL को मैं क्या कर सकता मैं URL prefix के अंदर add कर सकता हूं तो अब मुझे यह इसके बाद का ही data देगा ठीक है मालीजे यहाँ पर मेरी English website है और अगर यहाँ पर CHI कर देता हूं तो हिंदी है तो अगर यह add कर दिया तो जो हिंदी website का पूरा जो data है वो URL prefix में आएगा यानि अगर आपको कुछ अलग कर करना है ठीक है तो आप इसमें भी कर सकते हैं तो सिर्फ specific के लिए URL यूज कीजिए और सभी के लिए domain यूज कर लीजिए अगर आप domain के अंदर जाके वो DNS verification में नहीं जाना चाहते तो आप क्या कीजिए आप इसको हटा दीजिए और मालीजे आपके पास कोई sub domain भी नहीं है तो इसको यूज कर सकते हैं आप जैसे नॉर्मली ऐसा ही होता है हम sub domain बगारा कम यूज करते हैं या फिर sub directory बगारा कम यूज करते हैं तो URL prefix method यूज के लिए क्योंकि इस इंदर सब कुछ ही cover हो जाएगा क्यों हो जाएगा क्योंकि non HTTPS version तो हमें use करना ही नहीं है क्योंकि हमारी website secure नहीं रहेगी ठीक है और www version भी जो है हमारा हमारा जो है एक ही URL पर redirect होना चाहिए को कि Google दोनों को अलगलग consider करता है तो एक URL पर ही redirect होगा तो इसमें आपका सब कुछ cover हो जाएगा तो URL prefix वाला method आप आसानी से कर सकते हैं ठीक है लेकिन अगर domain का करना है तो domain वाला आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में